हेलो स्टूडेंट्स, तो Nuclear Physics अपन लोग कर रहे हैं। लास्ट क्लास में अपन ने प्रॉपर्टीज़ ऑफ न्यूक्लियस में, अ, लास्ट, अ, प्रॉपर्टी कर ली थी, ठीक है ना। और कौन सी प्रॉपर्टी की थी? हम्म, हमने की थी कोई सी प्रॉपर्टी, मेरे को ध्यान, ध्यान नहीं है। तो लास्ट क्लास में अपन ने प्रॉपर्टीज़ पूरी कर ली थी, ठीक है। अभी जो है Nuclear Physics में अपन, अ, एक बीच में टॉपिक आता है न्यूक्लियर फोर्सेस, युकावा पोटेंशियल वगैरह आता है, यू, मे-, मेसॉन थ्योरी आती है। अगर आपको, अ, मेरे को करवाना है तो आप मेरे को बता देना एक बार, अगर युकावा मेसॉन थ्योरी भी करवानी है तो। अदरवाइज़ जो है अपन शुरू कर रहे हैं अपना अगला टॉपिक, वो है, अ, मॉडल, ठीक है ना। न्यूक्लियर फोर्सेस वगैरह आते हैं, वो पढ़ लेना, मतलब थ्योरेटिकल टॉपिक है इसलिए मैंने वो छोड़ दिए हैं। वो आप मतलब बुक में से भी कहीं से भी पढ़ सकते हो तो आपको समझ में आ जाएगा, इसलिए मैंने उसको उठाया नहीं है, ठीक है ना। बाकी इंपॉर्टेंट है, आप ने-, यु-, युकावा मेसॉन थ्योरी पढ़ लेना, मैं एक बार जिक्र कर दूँगी एक बार चाहे तो। और न्यूक्लियर फोर्सेस आप पढ़ लोगे, न्यूक्लियर फोर्सेस क्या होते हैं, प्रॉपर्टीज़ ऑफ न्यूक्लियर फोर्सेस कि भाई सैचुरेटेड होते हैं, अट्रैक्टिव नेचर के होते हैं, और मतलब जो जो प्रॉपर्टी है आप लोग पढ़ लेना, थ्योरी है मतलब वो कुल मिलाकर ऐसा कुछ उसमें स्पेशल है नहीं, ठीक है। और सुनो, ठीक है, तो अपन जो है आज शुरू कर रहे हैं मॉडल, न्यूक्लियर मॉडल, है ना। नाभिक के कुछ मॉडल है जो बेसिकली देखो अभी तक हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर ना प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं, लेकिन किस शेप में होते हैं, किस तरीके से होते हैं, न्यूक्लियस की शेप क्या होती है, इसके बारे में अभी तक हमें कुछ नहीं पता, जानकारी नहीं थी। मतलब अपन हिस्ट्री के हिसाब से चल रहे हैं। हिस्ट्री में जैसे स्टार्टिंग में ये नहीं पता था कि एटम के अंदर न्यूक्लियस भी होता है, फिर न्यूक्लियस को किसने खोजा, रदरफोर्ड ने खोजा। फिर धीरे-धीरे ये भी नहीं पता था अपन को कि जो न्यूक्लियस है उसके अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं, फिर धीरे-धीरे ये पता लगा कि नाभिक के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें ये भी नहीं पता था कि, अ, जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। स्टार्टिंग में ये माना गया कि शायद इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के अंदर होते हैं, तो बाद में जैसे जैसे खोजें हुई तो पता चला कि नहीं भाई, नाभिक के अंदर तो केवल प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारों तरफ जो, अ, ऑर्बिट्स होते हैं, कक्षाएं होती हैं, उनमें चक्कर लगाते हैं। समझ में आ गई। तो अभी तक हमें ये पता है कि नाभिक के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो उनके चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं अलग-अलग ऑर्बिट्स में, ठीक है। अब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो है नाभिक के अंदर, लेकिन हमें उसकी शेप के बारे में कोई जानकारी नहीं है कि न्यूक्लियस की शेप कैसी होती है। तो न्यूक्लियस की शेप को दर्शाने के लिए दो तरीके के मॉडल आए, एक आया द्रव बूंद मॉडल या Liquid Drop Model जिसको कहते हैं, और दूसरा मॉडल आया शेल मॉडल, ठीक है ना। तो सबसे पहले दो मॉडल हैं इसमें, एक है आपका Liquid Drop Model, पूछा जाता है पेपर में ये छोटे क्वेश्चन में, यानी कि द्रव बूंद मॉडल, ठीक है, और दूसरा आता है इसमें शेल मॉडल। शेल मॉडल की चर्चा बाद में करेंगे, आपके सिलेबस में होगा तो उस हिसाब से देख लूँगी मैं। और दूसरा पहला अपन देखेंगे कौन सा वाला मॉडल, लिक्विड ड्रॉप। ये लिक्विड ड्रॉप मॉडल समझ में आ गई। तो लिक्विड ड्रॉप मॉडल जो है बेसिकली किस लिए दिया गया, नाभिक के स्ट्रक्चर को बताने के लिए। और दिया किसने, बोर ने। किसने दिया, साइंटिस्ट बोर ने, by physicist Bohr, Niels Bohr. ठीक है, नील्स बोर ने दिया। वही बोर जिन्होंने ये बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों तरफ अलग-अलग कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। ठीक है, और जब वो अपनी कक्षाओं में होते हैं तो ना ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं ना अवशोषण करते हैं। केवल तभी ऊर्जा का उत्सर्जन या अवशोषण करते हैं जब वो अपनी अवशोषण तो कब करते हैं, जब निचली कक्षा से ऊपर की कक्षा में जाते हैं, और जब ऊपर से नीचे आते हैं तो क्या करते हैं, उत्सर्जन यानी कि अमीशन करते हैं। ये सारी बातें बोर ने बताई थी और बोर ने ही नाभिक की स्ट्रक्चर के बारे में बताने की कोशिश की थी। और जो सबसे पहले बताई थी वो है लिक्विड ड्रॉप मॉडल। अब इसको समझो, एक बार समझोगे तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, सम याद करने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो लिक्विड ड्रॉप मतलब बोर ने नाभिक की संरचना की तुलना जो है वो एक द्रव बूंद से की, यानी कि एक पानी की बूंद है उससे की। कैसे की, उसने पहले नाभिक की प्रॉपर्टीज़ देखी और उनकी तुलना की पानी की बूंद से। तो उन्होंने देखा कि नाभिक के पास लगभग सही सारी वही प्रॉपर्टी है जो पानी के पास होती है। तो उन्होंने नाभिक की शेप को पानी की बूंद की शेप के साथ बताया कि दोनों की सेम शेप होती है। तो सबसे पहले तो उन्होंने क्या देखा कि जो न्यूक्लियस होता है यानी कि जो नाभिक होता है उसमें क्या होता है कि प्रोटॉन होते हैं और साथ में न्यूट्रॉन होते हैं। ठीक है, तो न्यूक्लियस की जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन होती है वो कैसी होती है, कांस्टेंट होती है। कैसी होती है, बाइंडिंग एनर्जी कांस्टेंट होती है। किसके लिए, for medium and heavy nucleus. जो भारी और मध्यम क्रम के नाभिक होते हैं उनकी जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन होती है वो बोर ने देखा कि वो कांस्टेंट होती है। अब सुनो, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का क्या मतलब है, हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर के न्यूक्लियस को बनाते हैं। समझ में आ रही है। अब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बंधन बनाते हैं आपस में, जितनी ज़्यादा बंधन ऊर्जा होगी उतना ही ज़्यादा वो नाभिक क्या होता है, स्टेबल होता है। और अगर अपन ग्राफ खींचते हैं ना, अभी मैं आगे बताऊंगी भी आपको, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन के लिए अलग अलग न्यूक्लियस के लिए, जैसे यहाँ पे तो हल्के क्रम के नाभिक है, इधर आपका बीच में आता है आयरन और इधर भारी है। आयरन के इधर तो हल्के तत्व है और आयरन के उधर कैसे हैं, भारी तत्व। आयरन का जो एटॉमिक मास होता है वो होता है 56। ठीक है, अगर अपन इसकी बाइंडिंग एनर्जी के लिए ग्राफ खींचे तो वो लगभग कुछ ऐसे आती है, ठीक है, यानी कि सबसे ज़्यादा किसकी होती है? लगभग सात पॉइंट सात मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आयरन की होती है, ठीक है ना। तो इधर तो है हल्के नाभिक और आयरन के उधर है भारी नाभिक, ठीक है ना। तो मध्यम क्रम के नाभिक और भारी नाभिकों के लिए बोर ने क्या देखा कि उनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन लगभग कैसी होती है? कांस्टेंट होती है। ये किसने देखा? बोर ने। इसका मतलब उन्होंने कहा कि जो बाइंडिंग एनर्जी है वो किसके समानुपाती है? किसके समानुपाती है भाई? ए के। ए को इधर ले जाओ ना, कांस्टेंट को हटा रही हूँ तो प्रोपोर्शनल लगाऊंगी ना, तो बाइंडिंग एनर्जी किसके समानुपाती देखी बोर ने? आ, ये क्या है? ए एटॉमिक मास, परमाणु भार के कैसे होती है? समानुपाती होती है। ये किसने देखा? बोर ने। पहली चीज़ तो ये देखी न्यूक्लियस की। दूसरा उन्होंने ये देखा कि इसका जो आयतन होता है, वॉल्यूम, वो भी प्रोपोर्शनल होता है किसके? एटॉमिक मास के। यानी कि नाभिक के लिए उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कांस्टेंट होती है, यानी कि बाइंडिंग एनर्जी समानुपाती होती है किसके? द्रव्यमान परमाणु भार के, ठीक है। इसी तरीके से नाभिक का आयतन भी उसके एटॉमिक मास के कैसे होता है? समानुपाती। अच्छा, एटॉमिक मास समानुपाती होता है, इसका मतलब मैं ऐसा लिख दूँ क्या कि A upon V, mass upon volume क्या होती है? Density, density is equals to density. तो मतलब इसकी डेंसिटी कैसी होती है? कांस्टेंट। ये कह सकते हैं अपन, भाई वी को ए के प्रोपोर्शनल कह लो या डेंसिटी को कांस्टेंट कह लो, बात तो एक ही है ना। तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों प्रॉपर्टी किस में भी होती है? पानी की बूंद में भी होती है। इसलिए उन्होंने बोर ने क्या कहा, क्योंकि नाभिक के पास लगभग वही सारी प्रॉपर्टी है जो कि एक पानी की बूंद के पास होती है, इसलिए नाभिक को उन्होंने क्या कहा, पानी, पानी की बूंद के समान कहा। मतलब उन्होंने कहा कि नाभिक की शेप एक पानी की छोटी बूंद की तरह होती है, यानी कि नाभिक का आकार जो है वो पानी की तरह कैसा होता है, गोलाकार शेप। क्योंकि छोटी बूंद आपने देखी होगी वो कैसी होती है, गोलाकार, यानी कि स्फेरिकल शेप। तो उन्होंने नाभिक को कैसा माना, स्फेरिकल शेप का माना। उन्होंने कहा कि नाभिक जो होता है वो कैसा होता है, वेरी डेंस। वेरी डेंस मतलब उसकी डेंसिटी कितनी होती है, बहुत हाई। और लगभग पता है कितनी होती है नाभिक की डेंसिटी, लगभग दस की घात सत्रह किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इसके अलावा पहली प्रॉपर्टी तो ये बता दी कि नाभिक बहुत ज़्यादा डेंस है, यानी कि डेंसिटी ज़्यादा है। दूसरा उन्होंने बताया कि नाभिक पानी की तरह ही इनकम्प्रेसिबल है। इनकम्प्रेसिबल मतलब असंपीड्य, यानी कि उसको प्रेशराइज नहीं किया जा सकता। इनकम्प्रेसिबल मतलब असंपीड्य। बात समझ में आई? मतलब बोर ने क्या कहा कि नाभिक का आकार पानी की बूंद की तरह कैसा है, इनकम्प्रेसिबल। एक तो स्फेरिकल है, दूसरा उसकी प्रॉपर्टी क्या है कि पानी की तरह ये असंपीड्य भी है, और दूसरी बात ये वेरी डेंस भी है। और इन सब बातों को मिलाकर क्या कहा कि ये पानी जो है उसी की तरह किसकी शेप होती है, नाभिक की। और इस मॉडल को क्या नाम दिया गया, Liquid drop model. बात समझ में आ गई? तो ये जो भी मैंने समझाया है ना वही सब आपको शब्दों में लिखना है। कैसे लिखोगे? देखो हम ये कहेंगे कि ये देखा गया कि नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं।
नाभिक के लिए, नाभिक भी कौन से, मध्यक्रम वाले और भारी नाभिक। मध्यक्रम और भारी नाभिकों की बाइंडिंग ऊर्जा पर न्यूक्लियॉन लगभग कैसी होती है, कांस्टेंट, यानी कि बाइंडिंग ऊर्जा किसके समानुपाती होती है, द्रव्यमान संख्या के या एटॉमिक मास के, ठीक है। दूसरी बात, वॉल्यूम जो होता है वो भी प्रोपोर्शनल होता है किसके, एटॉमिक मास के, यानी कि परमाणु भार के या द्रव्यमान संख्या के। इसलिए ये दोनों प्रॉपर्टी किसमें भी होती है, पानी में भी होती है। अतः बोर ने कहा कि नाभिक का आकार पानी की बूंद के समान स्फेरिकल है और नाभिक जो है वो पानी के समान बहुत अधिक डेंस और कैसा है, इनकम्प्रेसिबल, यानी कि असंपीड़ीय है। इसी मॉडल को क्या नाम दिया गया, नाभिक का द्रव बूंद मॉडल या Liquid drop Model. समझ में आ गया? तो छोटे क्वेश्चन में आता है, लगभग दो तीन नंबर के क्वेश्चन में ये पूछी जा सकती है ये सारी बातें, तो आप इन्हें लिख लेना, बुक में भी मिल जाएगा, समझना जरूरी है, थ्योरी तो कहीं पे भी मिल जाएगी आपको, ठीक है। दूसरा मॉडल है, दूसरा मॉडल नहीं, इसी Liquid drop Model को आगे एक्सप्लेन करते हुए एक वैज्ञानिक आए Von Weizsacker, उन्होंने एक सूत्र निकाला, सामी अनुभाविक सूत्र, वो बहुत पूछा जाता है पेपर में, तो वो मैं आपको डिराइव करवा रही हूँ, ठीक है। Semi-empirical Mass formula बहुत पूछा जाता है पेपर में, आता ही है, मतलब हर दूसरे साल आता है ये वाला क्वेश्चन। देखो कौन सा वाला, समझते जाना है, कुछ भी नहीं उसमें, सिंपल सा ही है। हम पढ़ने जा रहे हैं semi empirical, semi empirical mass formula, Hindi में बोलते हैं इसको सामी अनुभाविक द्रव्यमान सूत्र। दिया किसने? By Von Weizsacker, Von Weizsacker, और इसको डेवलप किया बाद में, डेवलप्ड बाय बेथे। बेथे ने इसको और आगे बढ़ाया और दिया किसने था, Von Weizsacker ने दिया था, ठीक है। अब द्रव्यमान सूत्र क्या है वो सुनो। देखो नाभिक जो होता है वो किससे मिलकर के बना होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का भी कुछ ना कुछ द्रव्यमान है भाई, प्रोटॉन का द्रव्यमान न्यूट्रॉन का द्रव्यमान है, तो ये ध्यान रखना नाभिक का द्रव्यमान प्रोटॉनों के द्रव्यमान प्लस न्यूट्रॉनों के द्रव्यमान से कुछ कम होता है। अब ये कम क्यों हो जाता है, बाकी का मास कहाँ चला जाता है, बाकी का मास कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में, और उसकी एनर्जी को अपन क्या नाम देते हैं, बंधन ऊर्जा।
समझ में आ गई? तो अब, तो ध्यान रखना, नाभिक का जो द्रव्यमान होता है वो उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है, यानी कि उसके जो कण है, कौन कौन से प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, उनके द्रव्यमानों के योग से कुछ कम होता है। और ये कम हुआ द्रव्यमान या मास डिफेक्ट या द्रव्यमान में क्षति जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है? ऊर्जा में। उसी ऊर्जा को अपन क्या नाम देते हैं? बंधन ऊर्जा, यानी कि बाइंडिंग एनर्जी। तो अपन पता है कैसे लिखेंगे, समझो इसको। Capital M is the mass of nucleus, ठीक है, जेड नंबर ऑफ प्रोटॉन, और इसका द्रव्यमान कितना है? M P. Number of neutron कितने बचे? ए में से जेड घटाओगे तभी तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन मिलेंगे, ठीक है। और एक न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना है? M N minus E B. E B क्या है? Binding energy. तो इक्वेशन समझ में आई, यानी कि नाभिक का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉनों का कुल द्रव्यमान, एक प्रोटॉन का द्रव्यमान एम पी है, टोटल प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है? जेड। ये क्या है? प्रोटॉनों का द्रव्यमान, ठीक है। एक प्रोटॉन का द्रव्यमान है एम एन, बचे कितने, कितने प्रोटॉन है, कितने न्यूट्रॉन है, सॉरी न्यूट्रॉन का द्रव्यमान है एम एन, कितने न्यूट्रॉन है? द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉनों की संख्या को घटा दो तो न्यूट्रॉनों की संख्या आ जाएगी। तो एक का है एम एन, तो इतनों का कितना होगा, मल्टीप्लाई कर दो। ये क्या है? Total number of, total mass of neutrons. और ये क्या है? ई बी। ई बी ये वो ऊर्जा है, यानी कि ये वो द्रव्यमान है जो ऊर्जा में कन्वर्ट हो गया, बंधन ऊर्जा, ठीक है ना। तो मास जो होता है, हम ये कह रहे हैं कि नाभिक का मास इससे कुछ कम होता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि ऊर्जा, द्रव्यमान जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें? ऊर्जा में। आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध ई बराबर आपने एम सी स्क्वायर पढ़ा है ना, इससे द्रव्यमान किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो एम जो है वो किससे कम होता है? इससे कम होता है, ये ज़्यादा होते हैं और इससे कम होता है किसका मास? न्यूक्लियस का मास। ये क्या है? मास ऑफ न्यूक्लियस। बात समझ में आ गई? हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, M is equals to Z M P plus A minus Z M N minus E B. तो आप यहाँ लिख सकते हो here E B is equals to binding energy. Binding बोले तो बंधन ऊर्जा। और पता है आप ये सोचोगे कि मैडम यहाँ तो आपने द्रव्यमान लिखे हैं, इधर आपने ऊर्जा में से माइनस कर दिया, कैसे? ये तो इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट नहीं है। करेक्ट है भाई, यहाँ पे पता है ये द्रव्यमान किस फॉर्म में है? एम ई वी की फॉर्म में। तो ये भी आप लिख दो, here M N and M P are in M E V. M E V मतलब मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि हमने इनको एनर्जी के यूनिट के फॉर्म में लिखा है। किसको? एम एन और एम पी को। ये ध्यान रखना है इस चीज़ का, ठीक है ना। तो ये क्या है? Semi-empirical Mass formula. इसमें हमें ये फाइंड आउट करना है ई बी। ई बी जो है वो बहुत सारी एनर्जीज का सम होती है। इसमें आपके पास आयतन एनर्जी यानी कि वॉल्यूमेट्रिक एनर्जी आती है, सरफेस एनर्जी यानी कि पृष्ठ ऊर्जा आती है, इसके अलावा उसमें पेयरिंग एनर्जी आती है, युग्मन ऊर्जा यानी कि, है ना। इसके अलावा इसमें, अ, एसिमेट्रिक एनर्जी आती है यानी कि सममित ऊर्जा या असममित ऊर्जा आती है, ठीक है। इसके अलावा जो है इसमें, अ, कुलाम ऊर्जा आती है, ई सी। तो इन सभी के टोटल से क्या मिलती है अपन को? बाइंडिंग एनर्जी। तो अपन को ई बी फाइंड आउट करना है, उस ई बी को अपन यहाँ पे लिख देंगे और फिर उसको क्या कह देंगे कि यही सेमी आनुभविक mass formula है जो किसने दिया था, अ, Von Weizsacker ने। बात समझ में आ गई? इतना अपन को काम करना है। समझ में आ गई बात? ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे ई बी की गणना, कैलकुलेशन ऑफ ई बी, ठीक है। तो जो ई बी है वो कुछ एनर्जीज का सम होती है, ई वी का, ई एस का, ई सी का, ई ए का और ई पी का। यहाँ पे पता है ई वी क्या है? ई वी है आयतन ऊर्जा, वी का मतलब वॉल्यूम से है, आयतन ऊर्जा यानी कि volume energy. E S surface energy, surface energy बोले तो पृष्ठ ऊर्जा। ई सी कुलाम ऊर्जा, एक एक करके बताऊंगी क्या क्या है। कुलाम ऊर्जा, ई ए, अ, ई ए असिमेट्रिक एनर्जी, असममित ऊर्जा, ठीक है। ई पी पेयरिंग एनर्जी, युग्मन ऊर्जा। बात समझ में आ गई? तो इन सभी के टोटल से क्या बनती है? ई बी। एक एक करके देखेंगे, पहले ई वी पढ़ेंगे, फिर ई एस, फिर ई सी, फिर ई ए, फिर ई पी। बात समझ में आ गई? इन सबसे, इन सारी एनर्जी से मिलकर के कौन बनता है? न्यूक्लियस बनता है। यही अपन लोगों को पढ़ना है बेसिकली, ठीक है। ठीक है, देखें सबसे पहले पढ़ेंगे अपन आयतन ऊर्जा। पांच एनर्जी है। सबसे पहले वॉल्यूम एनर्जी। अभी अभी हमने पढ़ा कि नाभिक के लिए जो, अ, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन होती है वो आयतन के कैसे होती है? समानुपाती। तो आयतन ऊर्जा क्या लिखेंगे? नाभिक की आयतन ऊर्जा, नाभिक की आयतन ऊर्जा पता है क्या होती है? ई वी, वो किसके प्रोपोर्शनल होती है? अ, द्रव्यमान संख्या के या परमाणु भार के कैसी होती है? समानुपाती होती है। समानुपाती को जब आप हटाते हो तो एक कांस्टेंट आता है, वो है ए वी।
समझ में आ गई? तो ये ध्यान रखना है कि नाभिक की जो आयतन ऊर्जा होती है वो द्रव्यमान संख्या, ये क्या है, द्रव्यमान संख्या कह लो, परमाणु भार कह लो, एक ही बात है, क्या समानुपाती होती है। ए वी एक कांस्टेंट है, ए वी क्या है, आयतन गुणांक। समझ में आ गई? वो जो अभी लिखी थी ना इक्वेशन ई बी वाली, ई बी वाली कौन सी, जो हमने नाभिक के मास वाली लिखी थी, उसको इक्वेशन नंबर वन डालेंगे, ठीक है। ये हो गई, या फिर हाँ वन डाल दो उसको, ये हो गई इक्वेशन नंबर टू। दूसरी आती है आपकी सरफेस एनर्जी, इसको ध्यान से समझना, अलग से भी पूछ लेते हैं इसको पेपर में। सरफेस एनर्जी यानी कि पृष्ठ पृष्ठ ऊर्जा। होता क्या है कि नाभिक जो है, ये नाभिक है, इसके अंदर क्या है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, बहुत सारे सब मिलके बने हुए हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर के क्या बना हुआ है, नाभिक बना हुआ है। अब पता है होता क्या है, नाभिक के अंदर वाला जो न्यूक्लियस है, अंदर वाला, अंदर वाला जो भी पार्टिकल है, चाहे वो प्रोटॉन है चाहे वो न्यूट्रॉन है, उस पर क्या होता है, सब तरफ से बराबर फोर्स लगता है, सब तरफ से, ये भी लगा रहा है, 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 सब लगा रहे हैं। मतलब अंदर वाला जो पार्टिकल है उसको सभी अट्रैक्ट करते हैं, यानी कि उस पर चारों दिशाओं से बराबर फोर्स लगता है। लेकिन जो पृष्ठ वाला पार्टिकल है उस पर केवल अंदर की तरफ फोर्स लगता है, यानी कि बाहर तो कुछ है ही नहीं, इसके इधर की साइड कोई पार्टिकल थोड़ी है भाई, इस इस वाले पर तो इसके तो चारों तरफ पार्टिकल थे, तो बल भी सब दिशा से बराबर लग रहा था, लेकिन जो पृष्ठ वाला पार्टिकल है उस पर केवल अंदर की तरफ बल लगता है। तो अगर परिणामी बल देखें तो वो कहाँ लगता है, अंदर की तरफ, क्योंकि पृष्ठ वाले जितने भी एटम्स हैं, सॉरी पृष्ठ वाले जितने भी पार्टिकल हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, उन पर सब पर अंदर की तरफ बल लग रहा है। इसका मतलब क्या होता है कि पृष्ठ से ये क्या हो जाता है, इसके ऊपर पृष्ठ तनाव क्रिएट होता है। जैसे पानी की बूंद में भी तो पृष्ठ तनाव होता है ना, सरफेस टेंशन, वो किस लिए हुआ कि पानी की जो सरफेस, जैसे ये पानी भरा हुआ है, अंदर वाले जो पानी के पार्टिकल है उन पर तो सब दिशा से बराबर बल लग रहा है, लेकिन जो सरफेस वाले पार्टिकल है उन पर केवल अंदर की तरफ ही बल लग रहा है, ऊपर कोई बल नहीं लग रहा। इस वजह से क्या होता है, पानी के पृष्ठ पर एक तनाव फील होता है, जिसको पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन कहते हैं। यही सेम प्रॉपर्टी किसमें भी होती है, न्यूक्लियस में होती है। तभी तो जो बोर थे उन्होंने नाभिक के शेप को किसके जैसा कहा था, पानी की बूंद के समान कहा था। समझ में आ गई बात। तो इसलिए क्या होता है कि सरफेस पर एक एनर्जी क्रिएट होती है जिसको कहते हैं सरफेस एनर्जी, और ये सरफेस एनर्जी जो होती है नाभिक के पृष्ठीय क्षेत्रफल के कैसी होती है, समानुपाती, ठीक है। और जो सरफेस एनर्जी होगी ना वो पृष्ठीय क्षेत्रफल की जितनी कम हो जाएगी, ये माइनस एनर्जी जो है, माइनस जो लगाया है हमने वो किस लिए लगाया है कि ये पृष्ठीय क्षेत्रफल की वजह से जो एनर्जी होगी ना वो नाभिक की बाइंडिंग ऊर्जा में क्या करेगी, कमी करेगी। और जब बाइंडिंग ऊर्जा में कमी होती है that means कि स्थायित्व के मान में क्या होती है, कमी होती है। बाइंडिंग ऊर्जा जितनी ज़्यादा होगी स्थायित्व उतना ही ज़्यादा होगा। तो बाइंडिंग एनर्जी में ये तो पॉजिटिव अपना कॉन्ट्रीब्यूशन देती है, लेकिन जो सरफेस एनर्जी होती है वो अपना नेगेटिव कंट्रीब्यूशन देती है, यानी कि ये बंधन ऊर्जा को कम करने का काम करती है। समझ में आ गई। और ये कैसे होती है, पृष्ठीय क्षेत्रफल के नेगेटिव के समानुपाती, ठीक है ना। अब हमें पता है पृष्ठीय क्षेत्रफल कह लो, E S is equals to क्या हो जाएगा आपका, प्रोपोर्शनली लगा लो, क्या माइनस का फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि नाभिक को अपन ने क्या माना है, स्फेयर, है ना, since nucleus is sphere, is spherical shape, और स्फेयर का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो कैसा होता है, स्फेरिकल शेप, यही तो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. अरे भाई गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर ही होता है ना, तो वही तो रखा है मैंने यहाँ पे, है ना। अब हमें पता है कि आर बराबर क्या होता है, are not ए की पावर वन बाई थ्री, ये हमने नाभिक की प्रॉपर्टी पढ़ी थी, वहाँ पे पढ़ा था, तो यहाँ पे रख दो इसको। This will implies E S is proportional to minus का फोर पाई, है ना, और साथ में क्या आ जाएगा, आर की जगह पर ये रखोगे तो कितना आ जाएगा, are not का स्क्वायर, है ना, और ए की पावर कितनी आ जाएगी, दो बटे तीन। प्रोपोर्शनल को हटा दो, एक कांस्टेंट लगा दो, कांस्टेंट क्या आएगा, ए एस, तो कितना मिलेगा आपका, हम्म, ये आपका, हाँ ठीक है, कितना मिलेगा, माइनस का four pi R naught square A की पावर दो बटे तीन। समझ में आ गई। ये पता है क्या है, ये वाला कांस्टेंट, ये है आपका ए एस और नेगेटिव साइन। समझ में आ गई। आप इसको आगे लिख लेना। तो दो एनर्जी निकाल ली, वॉल्यूमेट्रिक, सरफेस एनर्जी। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल के समानुपाती होती है, पृष्ठीय क्षेत्रफल रख दिया, आर की वैल्यू रख दी हमने, इस कांस्टेंट को क्या नाम दे दिया, ए एस नाम दे दिया। तो इसका मतलब पृष्ठीय ऊर्जा जो होती है ना वो द्रव्यमान संख्या के दो बटा तीन पावर के समानुपाती होती है, जबकि वॉल्यूम एनर्जी जो होती है वो द्रव्यमान संख्या की एक पावर के समानुपाती होती है। ये ध्यान रखना, ये दो, ये, ये द्रव्यमान संख्या ही मैटर करेगी हर जगह ऊपर। यहाँ पर ए एस क्या है, here A S is equal to पृष्ठीय नियतांक, सरफेस कांस्टेंट, और वैल्यू कितनी है इसकी, four pi R naught square. बात समझ में आ गई, दो हो गई। तीसरी कौन सी आती है हमारी, कुलाम एनर्जी। ये सारी वैल्यू उठा के रख देंगे, नंबर डाल दे जाना आप बस, ठीक है। दो और तीन हो गई यहाँ पे इक्वेशन, ठीक है। तीसरा है आपका कुलाम एनर्जी, कुलाम ऊर्जा। कुलाम एनर्जी कहाँ से आएगी, हमें पता तो है कि नाभिक के अंदर क्या क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल पार्टिकल है, लेकिन प्रोटॉन कैसे है, पॉजिटिव पार्टिकल। तो इसका मतलब सारे प्रोटॉन एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपल्शन देंगे, यानी कि प्रतिकर्षण बल लगाएंगे। प्रतिकर्षण बल की वजह से जो ऊर्जा क्रिएट होगी वो कौन सी होगी, कुलाम एनर्जी। बात समझ में आ गई। तो पता है क्या होता है, कुलाम एनर्जी जो होती है ना, ई सी, वो पता है क्या होती है, वो होती है three by five K Z into Z minus one, ठीक है, और नीचे आता है आपका ए की पावर एक बटा तीन, इसके बराबर होती है। मतलब ये कहाँ से आया उस चीज़ में आपको नहीं जाना है, बात समझ में आ गई? ये कहाँ से आया, यहाँ पे आएगा आर और यहाँ पे आएगा ई स्क्वायर। समझ में आ रही है? मतलब अपन को इसके इसमें नहीं जाना, ये आपसे पूछा भी नहीं जा सक जाता और इसका डेरिवेशन भी आपके नहीं है कि ये कहाँ से आया, कौन ये, और क्या है नेगेटिव साइन, ठीक है ना। बाकी मैं फिर भी थोड़ा आइडिया दे देती हूँ आपको ये कहाँ से आया। कुलाम ऊर्जा आई है आपकी कुलाम बल से। कुलाम बल क्या होता है, है भाई, कुलाम बल एफ is equal to बढ़ा है ना आपने K Q one Q two upon R square. K है आपके पास ये रहा, ये वाला तो के है। क्यू वन मतलब कोई भी चार्ज इलेक्ट्रॉन ई है ना, और नाभिक का आवेश कितना होता है जेड ई, तो मिलकर के क्या बन गया जेड ई स्क्वायर। और ये जो जेड माइनस वन है ये क्या है पता है, प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है ना। तो ये क्या बन गया जेड जेड माइनस वन और साथ में ई स्क्वायर। बस भाई अगर total number of proton neutron one माने, जेड प्रोटॉन है तो न्यूट्रॉन कितने बचेंगे, जेड माइनस वन बचेंगे, ठीक है ना। तो इनमें लगने वाला फोर्स है ये, ठीक है ना। चलो डेरिवेशन में आपको जाना भी नहीं है, समझ में आ गई बात, ठीक। आपको तो बस ध्यान रखना है Semi-empirical Mass formula में कुलाम एनर्जी इतनी होती है, समझ में आ गई। अब देखो यहाँ पे बता देंगे here R is equal to क्या होता है, are not ए की पावर वन बाई थ्री, और के बराबर आपको पता ही है यहाँ पे कितना है one upon four pi epsilon naught, ये वाला कांस्टेंट अपन जानते हैं। आर की वैल्यू आप यहाँ पे रख दो, है ना, आर की वैल्यू देखो ई सी भी नेगेटिव कॉन्ट्रीब्यूशन देती है, ये ध्यान रखना, ई सी भी कैसा कॉन्ट्रीब्यूशन देती है, नेगेटिव, माइनस साइन है यहाँ पे, तो रख दो यहाँ पे। E C is equal to कितना आएगा, माइनस का three by five K Z Z minus one E square upon R की वैल्यू रख दो यहाँ पे, are not ए की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। तो जो ई सी है वो पता है किसके बराबर आ जाती है आपकी, ई सी आ जाती है माइनस का A C Z Z minus one, ठीक है, और साथ में आपका नीचे आ जाएगा ए की पावर वन बाई थ्री। यहाँ पे पता है ए सी क्या है, here A C is equals to Coulomb नियतांक, और पता है इसकी वैल्यू कितनी है, वैल्यू है इसकी three by five K E square upon R naught, ठीक है ना। Three by five K E square upon R naught, इसकी जगह पर क्या लिख दिया मैंने ए सी, बाकी का क्या बच गया Z Z minus one upon A की पावर एक बटा तीन। तो मतलब कुलाम ऊर्जा जो है वो ए की minus one by three half के प्रोपोर्शनल है, समझ में आ गई। मतलब प्लस की वन बाई थ्री के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कह दो या वन बाई थ्री माइनस के क्या कह दो प्रोपोर्शनल, एक ही बात है, ठीक है ना। तो ये तीसरी एनर्जी हो गई। चौथी आपकी आती है असममित ऊर्जा।
असममित ऊर्जा यानी कि एसिमेट्रिक एनर्जी। पता है ये एसिमेट्रिक सिटी कहाँ से आती है? अगर नाभिक के लिए उसके एन पाई जेड रेशो और नाभिक, यहाँ पे नाभिक आएंगे सारे, इनका अगर अपन ग्राफ खींचे ना तो पता है क्या होता है, जैसे जैसे न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ती है वैसे वैसे नाभिक के अंदर असंतुलन उत्पन्न हो जाता है, यानी कि नाभिक का स्थायित्व घट जाता है। जितनी ज़्यादा प्रोटॉनों की संख्या होगी, देखो प्रोटॉनों की संख्या बढ़ जाएगी तो भी दिक्कत है, न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ जाएगी तो भी दिक्कत है, यानी कि स्थायित्व दोनों ही केसेस में कम होगा। जब बैलेंस बना रहेगा एन बाई जेड, यानी कि एन और जेड का रेशो सही बना रहेगा तो नाभिक का स्थायित्व बढ़ता है, ठीक है। तो ये देखा गया कि नाभिक के लिए एन अपॉन जेड और नाभिकों के बीच में ग्राफ खींचा गया तो नाभिक में जैसे जैसे न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ती है नाभिक का स्थायित्व कम होता है। इसको क्या बोलते हैं, नाभिक में असममितता। समझ में आ गई। और ये असममित ऊर्जा जो होती है ना, ये भी नेगेटिव कंट्रीब्यूशन देती है। और ये असममित ऊर्जा जो होती है ना, ये एन माइनस जेड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल और ए के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। ये ध्यान रखना है, मतलब ये रूल्स हैं और ये रूल की तरह आपको क्या रखना है, याद रखना है। समझ में आ गई। तो एन क्या है, न्यूट्रॉनों की संख्या, जेड क्या है, प्रोटॉनों की संख्या। समझ में आ रही है बात। तो एन माइनस जेड के स्क्वायर के तो प्रोपोर्शनल होती है और ए के कैसे होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। अब न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है नाभिक के अंदर, कितनी होती है भाई, since N is equal to क्या होता है, ए माइनस जेड होता है। न्यूट्रॉनों की संख्या द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉनों की संख्या को घटाकर ही तो मिलती है, ठीक है। तो this will implies क्या मिल जाएगा आपको, E A is proportional to A minus Z, यहाँ रख दूंगी तो ए माइनस टू जेड हो गया, ए माइनस टू जेड इसका होल स्क्वायर और नीचे क्या बन गया, ए। समझ में आ गई बात आपको, ठीक है। बस मैंने एन रख दिया, एन क्या है, न्यूट्रॉनों की संख्या है, यहाँ रख दिया मैंने, रख दिया तो ये हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, प्रपोर्शनलिटी को हटा दो। प्रपोर्शनलिटी को जब आप हटाओगे तो एक कांस्टेंट मिलेगा ए ए और बाकी चीज़ें ऐसी की ऐसी मिल जाएगी, यानी कि क्या मिल जाएगा, ए माइनस टू जेड का होल स्क्वायर और नीचे कितना मिल जाएगा, ए। बात समझ में आ गई। ए ए कांस्टेंट है जिसको असममित नियतांक बोलते हैं। समझ में आ गई। नेक्स्ट आपकी जो मिलती है फिफ्थ, फिफ्थ है आपकी, वो है पेयरिंग एनर्जी। पेयरिंग ऊर्जा यानी कि युग्मन ऊर्जा, ठीक है। तबीयत मेरी ज़्यादा ठीक है नहीं, मेरे कोल्ड हो रहा है, इसकी वजह से सर में दर्द हो रहा है, पर फिर भी मैं सोच रही हूँ कि इस टॉपिक को पूरा करा जाऊँ, क्योंकि फिर ये रहता है कि अब ये पार्ट वन हो गया, पार्ट सेकंड पता नहीं फिर कब बनेगा, तो आप लोगों को दिक्कत रहती है, इसलिए कोशिश कर रही हूँ कि इसको टॉपिक को पूरा करा दूँ, ठीक है ना। समझ में आ रहा है ना आपको? इसको वीडियो को पॉज कर लेना, रिवाइंड कर लेना, समझ में आ जाएगी, ठीक है। पेयरिंग एनर्जी, पेयरिंग एनर्जी जो होती है ना, वो ध्यान रखना आप, ई पी, वो भी नेगेटिव कंट्रीब्यूशन देती है और कितनी होती है, ए पी अपॉन ए की पावर थ्री बाई फोर, ये ध्यान रखनी है। अब सुनो कैसे, नाभिक के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन दोनों है, ठीक है। नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी तो तब होता है, स्थायी जब होता है जब प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या दोनों सम है, और जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन दोनों सम होंगे तो ए भी सम होगा, ए मतलब द्रव्यमान संख्या सम होगी, उस कंडीशन में नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी होता है, ठीक है। जब प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या दोनों विषम है तो उस केस में नाभिक सबसे ज़्यादा अस्थायी होता है, ठीक है। नाभिक मीडियोकर स्थायी यानी कि मध्यम स्थायी तब होता है जब न्यूट्रॉन या प्रोटॉनों की संख्या में से एक सम और एक विषम है। बात समझ में आ गई। तो नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी कब होता है, यानी कि इस एपी की value minus thirty three point five M E V होती है। कब होती है, if A is equal to sum. Sum मतलब ए कब सम होगा, जेड भी सम है और एन भी सम है, ठीक है। ए पी का मान ज़ीरो होगा जब ए आपका कैसा है, विषम, विषम मतलब ऑड, और ये ऑड कब होगा, जब जेड आपका क्या होगा, सम, और एन क्या होगा, विषम। ए कैसे मिलता है, जेड और एन को जोड़ने से ही तो मिलता है, प्रोटॉनों की संख्या न्यूट्रॉनों की संख्या को जोड़ने से। इन दोनों को जोड़ेंगे तो सम ही मिलेगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो विषम ही मिलेगा। तीसरी कंडीशन क्या है, ए पी आपका मिलेगा thirty three point five plus का एम ई वी कब मिलेगा, जब ए आपका कैसा होगा, सम होगा, लेकिन सम कैसे होगा, जेड भी विषम है और एन भी विषम है। देख के देखो ना, अगर दो विषम संख्याओं को जोड़ोगे तो सम मिलती है, तीन और तीन को जोड़ोगे तो छः मिलता है, सम है, पाँच और पाँच को जोड़ोगे तो क्या मिलता है, दस मिलता है, वो भी सम है। तो विषम विषम होंगे तो भी ए सम होगा, लेकिन उस कंडीशन में ए पी की वैल्यू पॉजिटिव आएगी, और पॉजिटिव होगी तो ए पी आपका क्या होगा, सॉरी बाइंडिंग एनर्जी जो है वो कम हो जाएगी। तो ए पी आपका क्या मतलब नाभिक जो है वो कम स्थायी होगा। सबसे ज़्यादा स्थायी कब होगा, जब माइनस का थर्टी थ्री पॉइंट फाइव होगी, यानी कि ए कैसा होगा, सम होगा, यानी कि ए सम भी कैसा, जेड सम और एन भी सम, यानी कि प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या दोनों सम होगी, उस केस में नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी होगा। अब हमने ये सारी वैल्यूज़ निकाल ली, ई सी भी निकाल ली, ई ए भी निकाल ली, ठीक है, ई पी भी निकाल ली, ये सारी वैल्यू अपन पता है कहाँ रखेंगे, ई बी वाले फॉर्मूले में। ई बी अपन ने लिखा था ना, तो आपके पास पता है क्या मिल जाएगा, साम्य अनुभाविक सूत्र कौन सा होगा, देखो मैं बताती हूँ। हमने एक इक्वेशन लिखी थी ना, capital M is equal to Z M M P plus A minus Z M N minus E B, यहाँ रखेंगे M is equal to Z M P plus A minus Z M N minus E B, सबका सम थी किस किस की, E V plus E S plus E C plus E P, sorry E A plus E P, ये सारी एनर्जीज यहाँ पे रख दो, तो M is equal to Z M P A minus Z M N minus E V क्या था, A V A. E S क्या था, ई एस आपके पास था माइनस का ए एस ए की power two by three. E C क्या था, माइनस का A C Z Z minus one A की पावर नीचे वन बाई थ्री। ये क्या था आपका, माइनस का, ये रहा माइनस का ए माइनस टू जेड का होल स्क्वायर अपॉन ए, और साथ में कौन था, ए ए, और ये क्या है आपका ए पी अपॉन, देखो इसके साथ माइनस कुछ फिक्स नहीं है, प्लस माइनस दोनों है, क्योंकि एक बार तो माइनस आएगा यहाँ पे और एक बार प्लस आएगा, और नीचे ए की पावर थ्री बाई फोर। ये क्या कहलाता है आपका, ये पूरा फॉर्मूला कहलाता है Semi-empirical Mass formula, और ये पूछा जाता है पेपर में, इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गई? तो मैंने कोशिश की है पूरी कि आपका टॉपिक पूरा करा के जाऊँ, बाकी मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, ठीक है। एम बराबर ये पूरा फॉर्मूला क्या कहलाता है, Semi-empirical Mass formula, यानी कि साम्य अनुभाविक द्रव्यमान सूत्र। पेपर में पूछा जाता है। टॉपिक हमारा पूरा हो गया है। नेक्स्ट क्लास में अपन लोग बात करेंगे, देख लेते हैं नया टॉपिक लेते हैं, या तो मैं युकावा मेसॉन थ्योरी की पहले आपको बता दूंगी क्या है, पूछी जाती है पेपर में, दो तीन नंबर का क्वेश्चन आता है ये, ठीक है। और बाकी देखेंगे नेक्स्ट क्लास में next topic. Thank you very much.